Hello friends, welcome to my channel. तो देखिए फ्रेंड्स, आज बचे हुए उनसे हम एक और खूबसूरत सी चीज़ बनाएंगे। बहुत ही प्यारी ऐसी चीज़ होगी ना जो एकदम आपका मन नहीं भरेगा उसको देखने से, इतनी खूबसूरत है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी, मेरा बनाया हुआ प्रोजेक्ट अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हाँ, एक कमेंट करना ना भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये ऊन ली हुई है। हालांकि इसमें से बच जाएगी, मुश्किल से चार पाँच ग्राम ऊन लगता है। तो पहले हम रेड से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से आपको मैजिक रिंग बनानी है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से मैजिक रिंग बनाया। अब यहाँ पे हम एक चेन बनाएंगे। अब इसके अंदर आपको पांच सिंगल क्रोशिया बनाना है। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच हुआ। अब इसको इस तरह से बंद करेंगे और यहाँ पर ये देखिए, ये जो हमने शुरू में एक चैन बनाई थी ना, ये देखिए ये वाली, इसके अंदर आपको इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देना है। अब यहाँ पे एक चैन, फिर इसी में वापस से एक और सिंगल क्रोशिया, ये दो हो गया, फिर तीन और चार एक ही में, ठीक है, पाँच और छः एक ही में, सात और आठ, ठीक, नौ और ये दस, ठीक। और ये देखिए इसमें हम लास्ट वाले में बनाएंगे ग्यारह और बारह, ग्यारह और ये बारह, ठीक है। अब ये फर्स्ट, यहाँ पे जो फर्स्ट वाली चैन थी इसमें हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, इसे बड़ा करेंगे। अब ये जो धागा हमने खींचा था ना, यहाँ पे हम गांठ लगा देंगे ताकि ये खुले नहीं। देखिए इस तरह से, इस तरह से इसे ले लेंगे, ठीक है, और फिर इसको हम इस तरह से गांठ लगा देंगे, ठीक। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास बारह सिंगल क्रोशिया हो गया। अब देखिए यहाँ पे एक चेन बनाएंगे, इसी में, इसी में एक और सिंगल क्रोशिया, ये दो हो गया, और एक हम अकेला बनाएंगे, तीन, ठीक है। फिर देखिए दो बनाएंगे एक में, एक, और फिर इसी में एक और, ठीक, और नेक्स्ट में एक। तो इस तरह से हमारे पास तीसरी लाइन में अट्ठारह सिंगल क्रोशिया हो जाएगा। देखिए एक, दो, दो, फिर उसके बाद एक, ठीक, फिर इसके बाद दो और फिर एक, ठीक है, दो और फिर एक, ठीक है, फिर दो, एक, दो, और ये लास्ट वाले में आपका आ जाएगा एक, ठीक है। ये देखिए ये एक। अब यहाँ पे ये जो हमने चैन बनाई थी इसके अंदर हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। तो ये हमारे पास टोटल अट्ठारह सिंगल क्रोशिया तीसरी रो में हो गए। अब हमें एक चेन बनाना है, फिर इसी में हम एक और सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, दो। अब हमें दो अकेला अकेला बनाना है, देखिए एक और ये दो, ठीक है। इस रो में हमारे पास चौबीस जाएंगे। फिर देखिए दो बनाएंगे, एक, दो, ठीक है, फिर यहाँ पर एक और ये एक, ठीक है। फिर से यहाँ पे दो, एक ही में, फिर ये एक और फिर एक, ठीक है, फिर दो, एक, दो और फिर एक और ये एक, ठीक है। तो इसी तरह से बना कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये रो हमने कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे हमने जो एक चेन बनाई थी उसमें जोड़ देंगे। अब यहाँ पे एक चेन, फिर वापस से इसी में एक और बनाएंगे, दो, अब तीन अकेले बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, तो ये हो गया पाँच। फिर अगले वाले में दो बनाएंगे, देखिए एक, दो, ठीक, फिर एक, दो और ये तीन, ठीक है। तो इस रो में हमारे पास तीस सिंगल क्रोशिया हो जाएंगे। फिर नेक्स्ट वाले में दो बनाएंगे, देखिए एक, दो, फिर तीन अकेले, एक, दो और ये तीन, ठीक है। तो इसको बना कंप्लीट कर लेते हैं। अभी देखिए ये रो हमारी कंप्लीट कर ली है, फिफ्थ रो थी और इस रो में हमारे पास तीस सिंगल क्रोशिया हो गए। अब हमें बढ़ाना नहीं है, ठीक है। एक चैन, अब यहाँ पे सिक्स्थ रो में सब में आपको एक एक सिंगल क्रोशिया बना लेना है, ठीक है। तो इसको बना के कंप्लीट कर लेते हैं पहले। ये देखिए सिक्स्थ रो कंप्लीट हो गए। फिर फर्स्ट चैन में हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे, फिर एक चैन और फिर सब में सातवीं रो में फिर से सिंगल क्रोशिया, ठीक है। ये हमारी सेवन्थ रो है। तो बना के कंप्लीट करते हैं। सिक्स्थ, सिक्स्थ हो गई, सेवन्थ और एट्थ, दो रो हम इसमें बना लेंगे। ये देखिए हमने आठ लाइन कंप्लीट कर ली, ठीक है। अब देखिए ये एक चैन, अब देखिए यहाँ पे ये जो दो धागे दिख रहे हैं ना, इसमें आपको फ्रंट पोस्ट वाले में बनाना है इस तरह से, ये देखिए, ठीक है। एक, ये देखिए, ये, ये, ठीक है, इसमें हम बनाएंगे। पीछे वाला धागा अभी हमें बाद में ज़रूरत लगेगी, ये देखिए इस तरह से। तो इसको इसी तरह से बना लेते हैं। ये देखिए ये हमने रो कंप्लीट कर लिया। फिर फर्स्ट चेन में हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, ठीक है। अब नॉर्मल बनाना एक रो और, ठीक है। ये लास्ट हमारी रो है, टेंथ रो। अब सब में हम इस तरह से सिंगल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए रो हमने कंप्लीट कर दिया। फर्स्ट चेन में इसे बंद करके धागे को यहाँ पे आपको कट कर देना है, ठीक है। अब देखिए जो धागा हमने कट किया इसको हाइड कर देना है। तो पीछे की साइड हम इसे इस तरह से हाइड कर देंगे। देखिए थोड़ा अंदर की तरफ लेते जाएंगे इसे।
ये देखिए, ठीक है। अब हमें यहाँ पे वाइट कलर का ऊन लगाना है। तो ये वाइट कलर का ऊन ले लिया है मैंने, इसको हम इस तरह से पहले तो एक गांठ लगा लेंगे। अब देखिए ये जो हमने बनाया है तो यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा, ये जो हमने फ्रंट पोस्ट चैन बनाया था, देखिए रो दिख रही है आपको, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए ये जो रो दिख रही है, देखिए ये वाली, ठीक है, जो नाइन्थ वाली हमने बनाई थी, इसका जो एक धागा खाली है इसके अंदर हम इसे बनाएंगे, ठीक है। तो पहले हम सब में इस तरह से ये एक एक सिंगल क्रोशिया बना लेते हैं फर्स्ट रो में, देखिए, ठीक है, ये देखिए, तो बना लेते हैं पहले इसको। ये देखिए रो हमने कंप्लीट कर दिया। अब हम इसे यहाँ पर स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे एक चैन बनाएंगे। अब नेक्स्ट में देखिए ये दो, तीन और ये चार, चार सिंगल क्रोशिया हुआ, एक छोड़ेंगे, फिर यहाँ से देखिए एक, दो, तीन और ये चार, चार हमने बनाया, एक छोड़ेंगे, फिर नेक्स्ट पे इसको छोड़ के फिर इसको हम ये, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, चार बनाया, एक छोड़ेंगे फिर इस पे, तो ऐसे ही हम बना लेंगे इसको। ये देखिए रो हमने कंप्लीट कर दी, लास्ट में एक सिंगल क्रोशिया इसको स्किप करेंगे, फिर इसको हम यहाँ पे बना लेंगे। फिर देखिए एक, दो और ये तीन, तीन हमने बनाया, एक स्किप किया, फिर यहाँ पर एक, दो और ये तीन, तीन बनाया, एक छोड़ेंगे, फिर एक, दो और ये तीन, ठीक है, फिर एक छोड़ेंगे, ये एक, दो, तीन, मतलब तीन बना के आपको एक छोड़ना है, फिर तीन बनाना है, एक, दो, तीन, एक छोड़ेंगे, फिर एक, दो, तीन, एक स्किप करेंगे। देखिए यहाँ पे हम जहाँ पे हमने एक चैन बनाई थी, एक स्किप, इसको एक स्किप करने के बाद ये जो हमारी फर्स्ट चैन थी इसमें हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। फिर एक चैन और फिर यहाँ पे दो बनाएंगे, ये, ये दो हो गया, एक छोड़ेंगे, फिर नेक्स्ट में देखिए यहाँ पे एक, दो, ठीक है, फिर एक छोड़ेंगे, फिर यहाँ पे एक और ये दो, ठीक है। तो ऐसे ही बना लेंगे इसको भी। ये देखिए रो कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पे हम इसे यहाँ पे लास्ट में एक स्किप करेंगे और इसमें हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, इसमें हमें रुई भरनी है, ठीक है। इसके अंदर पहले हम थोड़ी सी रुई भर देते हैं, ठीक है।
देखिए, ठीक है, ये देखिए रुई हमने भर ली है। अब यहाँ पे देखिए एक चैन बनाएंगे, एक स्किप करेंगे नेक्स्ट में, फिर एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक स्किप करेंगे, फिर नेक्स्ट में थोड़ा टाइट वर्क रखेंगे, एक सिंगल क्रोशिया, एक स्किप करेंगे, फिर नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, फिर एक स्किप करेंगे, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, एक स्किप करेंगे, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, और इसे हम यहाँ पर स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, ठीक है। और इसे हमें ऊन को थोड़ा सा बाहर करके कट कर लेंगे। अब देखिए ये जो ऊन है इसे हम अंदर की तरफ छुपा देंगे इस तरह से, ठीक है। अब इसका आगे का पार्ट बनाते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको इस तरह से स्लिप स्टिच बनानी है, ठीक है। इसमें आपको एक चैन, फिर पांच सिंगल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच सिंगल क्रोशिया बंद करेंगे। और ये जो हमने शुरू में एक चेन बनाई थी ना फर्स्ट वाली, उसमें हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। फिर यहाँ पे एक चैन, इसी में एक और सिंगल क्रोशिया, नेक्स्ट में दो सिंगल क्रोशिया, एक दो, फिर उसके बाद फिर दो सिंगल क्रोशिया, एक दो, एक दो तीन, छः हो गया। सात और आठ एक में, नौ दस एक में, देखिए नौ और ये दस, ठीक है। अब इसमें ग्यारह और बारह, ग्यारह और बारह, ठीक है। फिर इसे यहाँ पर इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। ये जो धागा है इसको फिर से आपको गांठ लगाना है, देखिए इस तरह से, ठीक है। और इसे आपको, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको अट्ठारह डबल क्रोशिया बना, देखिए एक चैन, फिर एक सिंगल क्रोशिया, फिर इसके बाद एक अकेला, ठीक है। फिर यहाँ पे दो एक साथ, एक दो, ठीक। फिर नेक्स्ट में एक अकेला, फिर दो एक दो, फिर एक अकेला, फिर दो एक दो, फिर एक अकेला, दो एक दो और ये एक अकेला, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए एक दो और लास्ट में यहाँ पर एक आपका अकेला आएगा, ठीक है, इसे यहाँ पे फ़र्स्ट चैन में स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। फिर यहाँ पे एक चैन, फिर एक और, अब यहाँ पे दो अकेला बनेगा, एक दो। तो ये टोटल आपके पास चौबीस सिंगल क्रोशिया हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे इसमें बनाया था ना, इसमें ऐसे ही इसमें बना लेना है। तो इसको बना के कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए दो एक में, फिर एक और फिर ये दो अकेला, ठीक है। तो बना लेते हैं। अब देखिए अब इसे हम यहाँ पे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, आपको बढ़ाना नहीं है, ठीक है। एक चैन, फिर हम सब में इस तरह से सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। दो लाइन हमें सिंगल क्रोशिया की इसमें बनानी है। तो ये फर्स्ट रो है, एक रो और बनाएंगे, तो इसको बना लेते हैं पहले। ये देखिए ये रो कंप्लीट हो गई। यहाँ पे हम इसे, ये जो हमने एक चैन बनाई थी इसमें से स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे, फिर एक चैन, फिर वापस से ये रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ से फिर देखिए एक चैन, ये दो, तीसरा स्किप करेंगे, तीसरा छोड़ के फिर चौथे में एक, ठीक है, एक दो, दो बनाया, एक छोड़ेंगे, फिर इसमें एक दो, ठीक है। तो ऐसे ही बना लेंगे लास्ट तक। ये देखिए रो हमने कंप्लीट कर लिया, एक छोड़ेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट में एक स्लिप स्टिच जोड़ेंगे। अब फिर नेक्स्ट रो में आपको बढ़ाना नहीं है, घटाना भी नहीं है, इसी तरह से सब में आपको ये बना लेना है, ठीक है। दो लाइन आपको इस तरह से बनानी है, तो हम इसकी दो लाइन बना लेंगे। यहाँ हमारे पास, अ, बारह डबल क्रोशिया है, ठीक है। बारह डबल क्रोशिया की दो लाइन आपको बनानी है। ये देखिए अब यहाँ पे स्लिप स्टिच से इसे जोड़ देंगे, फिर एक चैन, फिर वापस से इसको आपको बना लेना है एक इस तरह से डबल क्रोशिया, सिंगल क्रोशिया, तो बना लेते हैं। ये देखिए रो कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे फर्स्ट चैन में हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा ऊन बड़ा करके कट कर देना है, हमें इसकी सिलाई भी करनी है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ऊन को थोड़ा सा बड़ा कट करते हैं। अब इसके अंदर आपको रुई भर देना है, ठीक है। इसमें भी हम रुई भर लेंगे। तो रुई को थोड़ा थोड़ा करके भरेंगे, वरना एक साथ आप भरेंगे ना तो इसमें गुठलियाँ जैसी पड़ जाएंगी, ठीक है, इस तरह से।
अब देखिए फिर से अभी वाइट वाले का छोटा सा ऐसे मैजिक रिंग बनाएँगे, इसके बीच में से इस तरह से ऊन को निकालेंगे, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे एक चैन और फिर पांच सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच सिंगल क्रोशिया इस तरह से करके इसमें एक छोटा सा स्लिप स्टिच, फिर एक चैन, फिर वापस से इसी में एक सिंगल क्रोशिया, नेक्स्ट में दो, एक दो, फिर नेक्स्ट में दो, एक दो, ठीक है, फिर नेक्स्ट में दो, एक दो, फिर इसमें फिर से दो। तो ये हमारे पास बारह सिंगल क्रोशिया टोटल हो जाएंगे, ठीक है। इसे यहाँ पे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे और फिर इसके बाद ये जो धागा है इसको आपको ऐसे खींचना है और खींचने के बाद ये यहाँ पर इस तरह से इसको निकाल गांठ लगा देंगे जिससे ये खुले नहीं, ठीक है। अभी जो बारह सिंगल क्रोशिया है इस पर हमें तीन लाइन बनानी है, ठीक है। देखिए एक पे कोई रिपीट नहीं करना है आपको, मतलब बढ़ाना नहीं है इसमें आपको। ये तीसरी लाइन है, पांच लाइन बनानी है टोटल। तो मैं पांच लाइन बना के फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अब ये जो लास्ट वाला है इसके अंदर हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, फिर एक चेन, देखिए फिर उसके बाद नेक्स्ट में देखिए, तो इसको बना के हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए रो कंप्लीट हो गई। अब इसे यहाँ पे हम स्लिप स्टिच जोड़ेंगे, फिर एक चेन, फिर इसी तरह से सब में हम बना लेंगे। तो बना कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये मैंने बना लिया और इसी तरह से हमें ये टोटल हमें चार बनाने हैं, ठीक है, ये चार बनाने हैं। अब इसके अंदर भी हम थोड़ी थोड़ी रुई भर देंगे। ये देखिए हमने चारों में रुई भर ली, ठीक है। अब हम इसे सिलाई करेंगे। तो सबसे पहले गर्दन सिलेंगे, तो इसमें हम पहले सुई को डाल लेते हैं। अब देखिए इसकी सिलाई करने के लिए ये आपको ऐसे नहीं करना है, ये थोड़ा सा ऊपर रखना है, हल्का सा ऊपर रखना है। ये देखिए ऐसे, ठीक है। इसकी सिलाई हम ऐसे करेंगे, ये देखिए ये ठीक है। अब करने के बाद इसके एक साइड इसको थोड़ा सा इस तरह से करेंगे और इसके यहाँ पर, यहाँ पे आपको इसको सिलना है बीच में, ठीक है। तो इसकी सिलाई इस तरह से करेंगे, यहाँ पे रख लेंगे और देखिए ये जो हिस्सा है इसको थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से लेंगे, इसको ऐसे लगा लीजिए और यहाँ पर देखिए, ठीक है। अब ये जो है इसको थोड़ा सा ऊपर करके पीछे की साइड इसकी हम सिलाई करेंगे। देखिए इस तरह से पहले इसको, ठीक है, यहाँ पर इसको थोड़ा सा इस तरह से, ठीक है, यहाँ पर ले लेंगे। देखिए देखिए ठीक है, और इसे भी इस तरह से ले लेंगे। देखिए यहाँ पे हम गांठ लगा देंगे और इसे यहाँ पे कट कर देंगे। और अब देखिए इसमें ये जो हमने बनाए थे इसके पैर हैं, ये इसको भी लगाने हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से ये दो यहाँ लगेंगे इस साइड, ठीक है, और दो पीछे। तो मैं आपको एक लगा के बताती हूँ, उसी तरह से आपको चारों लगाने हैं, ठीक है। तो इसी धागे से देखिए पहले इसको ले लेते हैं, यहाँ पे आपको इसको इस तरह से पैक कर लेना है, देखिए इस तरह से, ठीक है। देखिए ऐसे सिल लेना है आपको और फिर सिलने के बाद इसे यहाँ पे लगाना है इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर ये जो रेड वाला है इसी के यहाँ से यहीं पर देखिए, देखिए, ठीक है, गर्दन के पास से ही आपको इसे लगाना है। ये देखिए यहाँ पे हम गांठ लगा लेंगे।
और ऊन को यहाँ पे पीछे की तरफ हाइड कर देंगे इस तरह से निकाल कर। एक्स्ट्रा ऊन को कट कर देते हैं। और ऐसे ही ये आपको चारों लगा लेने हैं इस तरह से गर्दन के पास और यहाँ पास में, ठीक है। तो इसको भी इसी तरह से लगा लेते हैं। तो मैं चारों लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने चारों लगा लिए। अब इसकी आंखें बनाएंगे तो आंखों के लिए देखिए मैंने डबल धागा डाला है जिसकी एक तरफ इस तरह से लूप है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से इसको लेंगे और इस लूप में से निकालेंगे, क्योंकि कहीं भी हम गांठ लगाएंगे ना तो दिखेगा ज़रूर, इसलिए हम यहाँ पर इसकी देखिए सॉरी इस तरह से इसे ठीक है लगा लेंगे। और यहाँ पर फिर से इस तरफ भी इसकी आंखें बना लेंगे इस तरह से, देखिए। ठीक है। और यहीं पे हम गांठ लगा लेंगे, छोटी सी गांठ लगाएंगे यहाँ पर ताकि बिल्कुल भी दिखे नहीं। ये देखिए इस तरह से ये, और ऊन को आपको इस तरह से पीछे की तरफ हाइड करके कट कर देना है। ये देखिए अब इसका मुंह बना लेते हैं। तो मुंह के लिए भी इस तरह से डबल धागा डालना है, ठीक है। और ये यहाँ पे देखिए, देखिए, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे भी एक गांठ लगाएंगे। और ये इस तरह से, और ये इसके भी पीछे की तरफ कर देंगे। इसे काटने की बजाय हम इसे अंदर की तरफ ही फिर से छुपा लेते हैं। देखिए ठीक है। तो देखा ना, हमने बनाया प्यारा सा टर्टल। तो मुझे उम्मीद है आपको ये टर्टल पसंद आएगा। टर्टल पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, कमेंट करके बताना नहीं भूलेगा कि आपको ये टर्टल कैसा लगा। Thanks for watching, bye bye.